Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। और सेलेनियम इन हिंदी में आज एक नया टॉपिक हम सीखेंगे। आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आज हम वैलिडेशन सीखने वाले हैं। देखिए, फ्लो बनाना तो बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है फ्लो में। मेन है हमें कौन से पॉइंट में ऑफ द फ्लो हमें हमारे कोड में ऐसे कुछ लिखना है कि हाँ बाबा हम लोग टेस्टिंग भी कर रहे हैं। तो अभी हम लोग टेस्ट एनजी नहीं यूज़ करेंगे। टेस्ट एनजी का मैंने ऑलरेडी हिंदी में वीडियो बना रखा है, तो जैसे ही प्रोग्रेस करेंगे बता दूंगा कहाँ पर आपको टेस्ट एनजी का वीडियो देखना है। अभी हम लोग बिना टेस्ट एनजी यूज़ किए जावा के अंदर ऐसे क्या-क्या मेथड्स हैं जिसके तहत हम लोग वैलिडेशन कर सकते हैं। सो, कुछ मेथड्स जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक है getTitle, ठीक है, ये एक मेथड है जो इंपॉर्टेंट है, और एक है getCurrentUrl, दूसरा मेथड है। इन दो मेथड पे हम लोग वैलिडेशन सीखेंगे, ठीक है। तो आज getTitle और getCurrentUrl में हम लोग वैलिडेशन सीखेंगे, कैसे इसको वैलिडेट करना है, क्या करना है, हम लोग सब जानेंगे। चलिए पहले शुरू करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे गए सेलेनियम, ये मैंने इंटेलिजे आइडिया ओपन कर रखा है, मैं हिंदी इंटेलिजे आइडिया में ही बनाऊंगा। तो यहाँ पर एक validations का एक छोटा सा मैं क्लास बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये भी ओपन हो जाएगा। पहले हम मेन मेथड बना देते हैं, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, जी मेन मेथड हो गया, ठीक है। अभी हम लोग अपना नॉर्मल कोडिंग करते हैं, public static web driver driver, ठीक है, इंपोर्ट करते हैं। चलिए web driver manager dot chrome driver dot setup, ठीक है, driver equals to new chrome driver, driver dot manage dot window dot maximize, ठीक है। अभी हम लोग driver dot get U R L करेंगे, हम लोग रेडिफ यूज़ करेंगे, रेडिफ डॉट कॉम, ठीक है। अगर मैं अभी इस पर्टिकुलर यूआरएल को अभी यहाँ पे मैं इसको रन कर दूँ, देखिए तो ये ब्राउज़र ओपन करेगा, इसको मैक्सिमाइज करेगा और रेडिफ डॉट कॉम ओपन कर देगा। ये तो सिंपल सी कहानी है, बट हमें कैसे पता कि ये actually Rediff dot com open कर रहा है? हमें कैसे पता? हमें कैसे पता कि हम इसी पर्टिकुलर यूआरएल पे ही जा रहे हैं, कहीं दूसरे यूआरएल को रीडायरेक्ट नहीं हो रहा है? हमें कैसे पता कि यहाँ पर जो हमने, देखिए ये तो ओपन कर दिया, ये चलो ठीक है, लेकिन हमें कैसे पता जो हम ये यूआरएल दे रहे हैं वो सही है नहीं है, क्या है? तो इसके लिए हम लोग ये दो मेथड यूज़ करेंगे और इस मेथड के तहत हम लोग वैलिडेशन लगाएंगे। अभी मेथड को कैसे यूज़ करते हैं, वैलिडेशन कैसे लगाते हैं, पहले मैं इससे पहले कि मैं मेथड का getTitle क्या होता है, getCurrentUrl क्या होता है, पहले उनको बता देता हूँ कि वो होते क्या हैं। चलो मान लिया आपने रेडिफ डॉट कॉम ओपन कर दिया, वेबसाइट ओपन हो गया। देखिए माउस को अगर आप होवर करेंगे और वहाँ पे छोड़ देंगे, ऊपर का जो ये, ये जो बार है एड्रेस बार के ऊपर यहाँ पर आप जो आता है, देखिए एक, एक बोल्ड में होगा Rediff dot com colon news pipe Rediff mail pipe stock quotes, technically ये टाइटल होता है और उसके जो नीचे आता है ना रेडिफ डॉट कॉम, ये एक्चुअली उसका करंट यूआरएल होता है। लेकिन फिर भी इसको और तसल्ली करने के लिए कि एक्चुअली टाइटल कैसे पता जाए, तो रेडिफ पेज में कहीं पर भी राइट क्लिक करके व्यू पेज सोर्स होता है, इसको दबा दीजिए। तो देखिए यहाँ पर आपको इसका एच टी एम एल पेज खुल जाएगा जो व्यू पेज सोर्स है। और यहाँ पे देखिए यहाँ पर एक टाइटल बोल के एक टैग होगा, तो ये जो टाइटल टैग के अंदर ये जो पूरा है ना, इसे हम लोग टाइटल बोलते हैं, जो इस page of title of this page. जैसे जैसे आप अलग-अलग पेजेस में जाते रहेंगे ना, वो हो सकता है कभी-कभी टाइटल चेंज भी होता रहता है, करंट यूआरएल भी चेंज होता रहता है, ठीक है। तो ये है इसका टाइटल, तो ऐसे पता लगता है टाइटल, ठीक है। इतना तो पता चल गया। अभी चलिए कोड में चलते हैं। कोड में जाने के बाद हम कोड में कैसे पता लगाएंगे, simple driver dot getTitle. अगर आपको टाइटल निकालना है तो कैसे, अभी ये ऐसे तो नहीं निकलेगा ना, इसको सिसो करना पड़ेगा, system dot out dot print L N, ठीक है। यहाँ पर और थोड़ा बनाने के लिए the title of the page is, ये हो गया आपका टाइटल निकालने का तरीका, ठीक है। अभी हम इसको दोबारा रन करेंगे, वो तो ब्राउज़र ओपन होगा, हमें आउटपुट से मतलब है, हमें टाइटल जानना है, पेज का टाइटल क्या है।
देखिए the title of the page is rediff dot com slash news Rediff mail stock code shopping. ठीक है, ये टाइटल है, देखिए ध्यान से देखिए और यहाँ पे जाके चेक कीजिए Rediff dot com news Rediff mail stock code shopping, exactly वही टाइटल है। तो टाइटल हमारा एकदम सही है। ठीक है, अभी इसको वैलिडेट कैसे करें, हमें पता तो लग गया कि टाइटल क्या है, अब वैलिडेट कैसे करते हैं वो बताता हूँ। ठीक है, तो ये हमारा एक्चुअल टाइटल है। ठीक है, स्ट्रिंग हम इसको एक्चुअल नहीं तो एक्सपेक्टेड टाइटल दे देते हैं, टाइटल इक्वल टू स्ट्रिंग में, ओ सॉरी, इसको उठाते हैं, एक स्ट्रिंग वेरिएबल बना के इसको दे दिया। अभी एक्चुअल टाइटल क्या है, ड्राइवर डॉट GetTitle, ये एक्चुअल है क्योंकि हमारे पास तो यही है ना, ये तो हमने निकाला क्योंकि वैलिडेट करना था। ठीक है, अभी इसको हम वैलिडेट कैसे करेंगे, वेरी सिंपल, आप इफ और एल्स स्टेटमेंट लगाइए, if actual title dot equals expected title S Y S O, sorry वो एक्लिप्स की आदत है, इसका शॉर्टकट ढूंढना पड़ेगा, टेस्ट केस इज पास, कुछ इस, इस तरह से सिंपल सा कुछ लिख दीजिए। ठीक है, अगर नहीं है तो भैया फेल कर दो। ठीक है, एल्स, ठीक है, ये हो जाएगा आपका ड्राइवर डॉट GetTitle का वैलिडेशन। ठीक है, अभी हम, अ, GetTitle तो हो गया, इसका हो गया। अभी getCurrentUrl का कैसे करते हैं, सिंपल, वही, वही फ-, फ-, वही फंडा अपनाइए, कोई दिक्कत नहीं। पहले पता लगा लीजिए क्या है, system dot out dot println the current URL of this page is driver dot get current URL. Simple, ये आपको पता चल जाएगा। चलिए अभी हम रन करके पहले इसको निकाल लेते हैं।
देखते हैं आउटपुट में क्या आता है। देखिए वो तो अपना ब्राउज़र ओपन करेगा ही, वो तो सक्सेसफुली चलेगा ही। हमें यहाँ से मतलब है, हमें वो करंट यूआरएल चाहिए ताकि हम उसको एक्सपेक्टेड करंट यूआरएल देके उसको देखिए the current URL of this page is ये ये हमारा एक्सपेक्टेड करंट यूआरएल है। कंट्रोल सी मारा, ठीक है, और मैंने यहाँ पे दे दिया आपका string expected current URL equal to string में इसको दे दिया मैंने, ठीक है। अभी string actual current URL equal to what, driver dot get current URL, simple हो गया। अभी हम इसमें if actual current URL dot equals expected current URL, test case is pass, else test case is fail. ठीक है, अभी हम इसको रन करेंगे, देखते हैं इन दोनों जगह पे आउटपुट क्या आता है। देखते हैं आउटपुट क्या आता है। मैंने रन तो कर दिया वैलिडेशन देने के बाद। देखिए दोनों में टेस्ट केस हमारा पास हुआ क्योंकि हमने सही वैल्यू डाला है। ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये टेस्टिंग है, वैलिडेशन पॉइंट है, ये ये टेस्टिंग है। ये जो हम लोग लिखते रहते हैं ना, ये सब फ्लो है। फ्लो से टेस्टिंग थोड़ी पता चलती है। टेस्टिंग जहाँ पे आप वैलिडेशन चेक पॉइंट्स डालते हैं वहाँ पर टेस्टिंग पता चलती है। ठीक है, तो ये बस इतना ही बताना था। अगर आप थोड़ा और इसमें जानबूझ के गलतियाँ करना चाहें, जैसे मान लो आपने यहाँ पर स्टॉक कोड से एस हटा दिया, फॉर एग्जांपल सेव कर दिया। अभी देखिए ऊपर वाला टेस्ट केस फेल आना चाहिए। ठीक है, अभी हम एक बार जानबूझ के गलती करके देख रहे हैं।
ये कोड अभी रन हो रहा है। क्या हुआ इसको? ओफो, मेरा सिस्टम बहुत स्लो है, दोबारा रन करता हूँ। नहीं, मेरा सिस्टम स्लो है, इस चक्कर में रन नहीं हो रहा, पता नहीं क्या हुआ इसको। नहीं, अभी रन हो रहा है। क्या सिस्टम है मेरा? हम्म, देखिए अभी आउटपुट निकलेगा थोड़ी देर में। कभी-कभी मेरा सिस्टम बहुत रिस्पॉन्ड नहीं करता ढंग से। सो लेट्स सी, इसका आउटपुट आने वाला है, क्रोम भी ओपन होने वाला है हमें, ठीक है, वो तो आउटपुट निकल ही जाएगा। हमें यहाँ पे चेक करना है जो हमने जानबूझ के इस चीज़ को हमने चेंज किया था, राइट। जानबूझ के यहाँ पर मैंने स्टॉक कोड को स्टॉक कोट्स कर दिया। देखिए टाइटल ऑफ द पेज ये है, टेस्ट केस फेल हो गया क्योंकि हमने जानबूझ के यहाँ पे चेंज कर दिया था। बस इतना ही बताना था। तो ये GetTitle और getCurrentUrl से ये हो जाता है हमारा वैलिडेशन। इसको हम काफ़ी यूज़ भी करते हैं रियल टाइम फ्रेमवर्क डिज़ाइन में, कभी-कभी इसको यूज़ कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये जानना ज़रूरी है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और आप मेरा चैनल फॉलो कर रहे हैं तो बिल्कुल भी सब्सक्राइब करना ना भूलिए और मेरे वीडियोस को आगे फॉरवर्ड कीजिए, शेयर भी कीजिए। Thank you so much. Sarthak here signing off.